आज हम देखेंगे कि एक band facebook ad account को दुबारा कैसे activate करते हैं काफी सारे लोग जब cpa या affiliate offer का promotion शुरू करते हैं facebook ad के सुरू तो उनको facebook ad की सारी policies नहीं बता होती हैं तो एक छोटी सी कलती इक वरेसे उनको जो ad account है वो completely ban हो जाता है आज इस वीडियो में मैं आपको पूरा step by step with proof बता हूँगा कि कैसे अपने band facebook ad account को दुबारा enable करना है तो चलते हैं अपने computer की screen पर तो अगर चानल को subscribe नहीं कर रहा है तो अभी कर लो तो मिना किसी देरे के शुरू करते हैं दोस्तों अब हम आगे अपनी computer की screen पर तो सबसे पहले मैं अपना facebook का account open कर लेता हूँ ताकि मैं आपको exactly दिखा सकूँ कि मेरा जो ad account Facebook का वो कब बंद हुआ था कब ban हुआ था और exactly कितने दिन बाद दुबारा से वो activate हो गया था ताकि मैं आपको पूरा proof के साथ दिखा सकू जो भी चीज़े जो भी strategy मैं आज आपके साथ इस वीडियो में share करूँगा आपको exactly वैसे ही copy करके apply करनी हैं कोई भी changes नहीं करने हैं जब भी आपका facebook का ad account ban होता है आपको यही method exactly copy करके paste करना है ताकि जो आपका ad account है वो enable हो सगे दोस्तो आप देशे तो यहाँ पर मैंने अपना account open कर लिया facebook का तो आप देशे तो यहाँ पर मेरा नाम है तो exactly 6 जुलाई 2018 को facebook ने मेरा एक ad account जो है वो ban कर दिया था deactivate कर दिया था जितने भी campaigns में run कर रहा था सारे बंद हो गया थे सारी ads बंद हो गई थी तो आप देख सकते हो कि 6 जुलाई 2018 को उसी दिन मेरा जो ad account है वो दोबारा reactivate हो गया था देखिए आप यहाँ पर लिखा हुआ है we have reactivated your advertising account यह देखिए ठीक है and you should now be able to create new adverts and manage your existing ones तो ऐसे मैंने क्या लिखा कि जो उन्होंने मेरा ad account जो है वो उसी दिन activate कर दिया काफी सारे लोग यह सोचते है कि अगर हम CP offer run कर रहे है या affiliate offer run कर रहे है तो हमारा जो ad account है वो अगर एक बार ban हो गया तो दुबारा कभी enable नहीं होगा या अगर हमारी माली जो कोई website होती खुद की या खुद का कोई product होता तब enable हो जाता लेकिन अगर CP और affiliate offer है तो उस case में हमारा ad account कभी enable नहीं होगा बट ये चीज बिलकुल भी नहीं है मैं CP offers run कर रहा था मेरा खुद का तो कोई product है नहीं तो मैं CP offers run कर रहा था फिर भी मेरा एक दिन के अंदर activate हो गया तो exactly मैंने क्या लिखा है अपील में ताकि उन्होंने बिना को सोचे उन्होंने मेरा जो ad account है वो दुबारा enable कर दे था तो मैं आपको जो जो बता रहा हूं आपको exactly बैसे ही करना है कोई भी चीज चेंज नहीं करना है ठीक है एकतम full proof method बता रहा हूं कभी भी आपका ad account अगर ban होता है चाहे एक बार हो चाहे दस बार हो आपको यही चीज करनी है काफी सारे लोग यह सोचेंगे कि अगर मालेजिए हमारा facebook का ad account एक बार ban होगा तो यह चीज काम करेगी अगर दुबारा ban होता है या तीसरी बार ban होता है चौती बार ban होता है तो यह चीज काम नहीं करेगी बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं क्योंकि मैंने देखा हुआ है करकर के तीन-चार बार मलब एक ही ad account से भी नहीं करके देखा है तो यह चीज काम करती है इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ ठीक है तो काफी सारे लोग मैंने देखा यह कहते है कि अगर आपका facebook का ad account ban हो जाता है तो आपको उनको sorry बोलना है उनको request करनी है कि आप से गलती हो गई आपको advertising policies नहीं बता थी facebook की क्या क्या ad की policy होती है आपके से बहुत बड़ी गलती होगी आप दुबारा ऐसी गलती नहीं करोगे प्लीज उनसे request करो तो आपका वो ad account open कर देंगे बट यह बिलकुल सच नहीं है बहुत बड़ी गलत चीज है यह अगर आप ऐसे करोगे तो मैं आपको 200% बोलता हूँ कि आपका जो ad account है वो कभी भी enable नहीं होने वाला activate नहीं होने वाला हमेशा ban ही रहेगा ठीक है तो सबसे पहला जो rule है वो यह है कि आपको कभी भी उनसे request नहीं करने हैं please नहीं बोलना कि मैं इससे गलती हो गई मिरसे मुझे नहीं बता थी मुझे policies पड़ लेनी चाहिए थी फिर मैं ad run करता है ऐसी बिलकुल नहीं कहना आपको अपनी गलती कभी नहीं आपको हमेशा facebook की गलती ही कहनी है कि facebook सही गलती होगी है आपको exactly क्या लिखना है अपील के टैब में वो मैं आपको बता रहा हूँ सबसे बहले आपको लिखना है I have taken many facebook advertising courses and also the facebook ads blue print course and I am running facebook ads since यहाँ पर जितने भी time से आप run कर रहे हो उस ad account पर बो number आपको लिखना है अगर मालीजे आप 6 महीने से ad run कर रहे हो तो आपको यहाँ भी लिखना है 6 months अगर मालीजे आपका सिर्फ एक महीना हुआ है तो आपको लिखना है 1 month आपको यह नहीं सोचना है कि मुझे भी एक महीना हुआ है तो facebook मेरा ad account open करेगा या नहीं करेगा क्या मेरा एक साल हुआ है या 10 महीने हुआ है या एक दिन हुआ है जितना भी हुआ है आपको यहाँ भी लिखना है 2 महीने हो है तो 2 महीने लिखना है जिंग है उस ad account से आपके बास कितने भी ad account हो कितने भी time chap कर रहे हुआ लेकिन उस particular ad account से जो ban हुआ है जिससे आप ad run कर रहे थे उस पर कितने time chap कर 레o वो यहाँ पर लिखना है तो जैसे मैंने यहां भी लिखा है, since two months मैंने लिख दिया, ठीक है, उसके बाद लिखना है, and I know all the Facebook Advertising Advertising Policies, ठीक है, तो सिर्फ आपको इतनी चीज लिखनी है, और आपको 10-15 लाइन, पूरा paragraph आपको नहीं लिखना है, जो मैंने लिखा है, exactly, same to same, copy कर लेना, और इसको जाके पेस्ट कर देना, जब भी आपका Facebook Ad Account बैन हो, कोई भी चीज है, इसमें आपको चेंज नहीं करनी है, यहां पर ऐसा नहीं कि आप कोई चीज मिस कर दो, या आप two month की जगा, आपने यहां पर कुछ लिखा ही नहीं, या आपने लिख दिया कि Facebook Advertising Courses and also the Facebook Ads Blueprint Courses, because यह Facebook का course है, इसलिए वो यह समझते हैं कि जो उस course को लेगा, उसको सारी Facebook Ads की policies पता होंगी, तो इसलिए इसका नम आप करना ज़रूरी है, ठीक है, उसके बाद, and I am running Facebook Ads since two months, and I know all the Facebook Advertising Policies, ठीक है, exactly यह चीज़ को भी करना, और पेस कर देना, एक या दो दिन के अंदर आपका जो Facebook Ad Account है, वो reactivate हो जाएगा, तो काफी दारे लोग को यह problem आते हैं कि जब वो CPA या affiliate offers को promote करते हैं, तो उनसे ना जाने में कुछ गलतियां हो जाती है, जिसकी वज़े से उनका जो Ad Account Facebook का वो ban हो जाता है, और दूसरे Ad Account भी इतनी जल्दी create नहीं होते हैं, तो इसलिए उनको बहुत problem face करने को मिलती है, तो यह वो तरीका है, जिससे आप अपने जो Ad Accounts हैं, वो दूआरा activate कर सकते हो, ठीक है, तो दोस्तों, I hope आपको यह वीडियो पसन आई होगी, तो वीडियो पसन आई है, तो वीडियो लाइक कर देना, और या अगर नहीं पसन आई है, तो डिस लाइक भी कर देना, और कोई डाउन हो, तो नीच्यों कॉमेंट में पूछ रहना, तो बाइ, टेक केर.